अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समिया और आप देख रहे हैं Sam's fooddiary। आज हम बनाएंगे fruit custard trifle, जो कि बहुत ही मज़े का बनता है और बहुत ही आसान बनता है, जिसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए होगा दूध। लेंगे हम दो किलो। एक कैन लिया है मैंने फ्रूट कॉकटेल का। दूध फिर एक कप लेंगे। custard पाउडर लेंगे हम तकरीबन छः चम्मच के बराबर। एक केक लिया है मैंने मीडियम साइज़ का। एक कप चीनी ली है, एक कप क्रीम ली है, ठीक है। jelly ली है, रेड और ग्रीन कलर की jelly ली है। सबसे पहले एक कढ़ाई ले लें, उसमें दूध डालें, कोई भी बर्तन लेके उसमें दूध डाल लें। अब ये जो एक कप दूध था इसको मैंने अलग से रख लिया। इसमें मैंने custard डाल दिया। कढ़ाई में जो दूध डाला है वो थोड़ा बॉयल हो जाएगा। इसको अच्छे से मिक्स कर लें ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे, ठीक है। अब दूध जो है तो तकरीबन गर्म हो गया हमारा। इसमें पहले मैं चीनी डाल दूंगी और अच्छे से मिक्स कर लूँगी। दूध बॉयल हो गया है। अब इसमें हम custard डाल देंगे, जिसमें हमने दूध के साथ मिक्स करके रखा था ना, ये हम थोड़ा थोड़ा करके डाल देंगे और चम्मच तेज़ी से हिलाते जाएंगे, ठीक है, ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। चलें जी, मैंने सारा डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको बॉयल आने तक पकाएंगे। इसको ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना। देखिए जैसे मैंने इसको पतला पतला बनाया ऐसे ही बनाना है, ठीक है। अब दो कप पानी ले लेंगे और इसमें jelly का पैकेट डाल देंगे। ये तैयार jelly मिल जाती है आपको, बाज़ार से इजीली मिल जाती है, ठीक है। अब इसको बॉयल आ गया है और ये अच्छे से पक गई है। अब इसको एक बर्तन में डाल दिया हमने और ठंडा होने के लिए हम लोग इसको फ्रिज में रख देंगे, ठीक है। फिर से दो कप में पानी ले लूँगी और इसमें रेड कलर की jelly डाल दूँगी। आपकी अपनी चॉइस है, आप रेड कलर की jelly लो, ऑरेंज, येलो, इसमें काफ़ी कलर्स हैं, जो आपको पसंद हो अपने कलर का ले लें। ये भी पक गई है, बहुत ही आसानी से पक जाती है। अब इसको मैंने दूसरे बर्तन में डाल दिया है। अब इसको भी ठंडा होने के लिए फ्रिज में रख देंगे हम। अब डिश ले लेंगे, इसमें हम केक जोड़ लेंगे। केक जोड़ लेंगे और इस पर हम दूध डाल देंगे, ठीक है। जो हमने दूध एक कप निकाला था अलग से, वो इसमें हम डाल देंगे।
ये इसलिए हम डाल रहे हैं ताकि हम custard डालें तो केक ऊपर ना आए, ठीक है ना। दूध से ये बैठा रहता है, भारी हो जाता है तो ये ऊपर नहीं आता, ठीक है। अब इसमें हम फ्रूट कॉकटेल डाल देंगे। अच्छा, आपको फ्रूट कॉकटेल ज़्यादा पसंद हो तो ज़्यादा डालें, कम पसंद हो तो कम डालें। और अगर घर में ये अवेलेबल ना हो और आपके पास घर में सेब वगैरह हो या केला हो, वो आप डाल सकते हैं, आम डाल देते हैं, स्ट्रॉबेरी डाल लेते हैं, तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं, ठीक है। अच्छा, ये क्रीम ली है मैंने, इसको आपने हैंड बीटर से बस सिर्फ हल्का सा बीट कर लेना है, ठीक है। और विस्क हो तो विस्क की मदद से भी कर सकते हैं आप इसको, ज़्यादा नहीं करना, बस थोड़ा सा, ठीक है। बिल्कुल इसको एक लेवल में कर देना है ताकि ये बहुत थिक, थोड़ी थिक होती है ना, थोड़ी सी लेवल में हो जाए, थोड़ी पतली सी हो जाए, ठीक है। आप कोई भी पाइपिंग बैग ले लें और उसको एक हल्का सा हमने कट लगाना होगा, ठीक है। वो मैं आपको आगे तरीका बताती हूँ आपने कैसे इसको यूज़ करना है। बहुत आसान बनता है और बहुत ही मज़े का बनता है, ठीक है ना। इसको मैंने रेडी करके रख दिया। अब मैं custard डाल दूँगी केक के ऊपर। custard को मैंने थोड़ा ठंडा कर लिया था, ठीक है, एकदम से गरम गरम नहीं डाली क्योंकि इसमें से अगर धुआं वगैरह निकलता तो आपको इसको फील होता ना, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। अब मेरे पास ये कटर है एक, इससे मैं डिज़ाइन बना रही हूँ jelly के ऊपर। आपकी मर्ज़ी, आपके पास हो तो आप बना लेना, हो तो आप क्यूब्स में भी इसको कट कर सकते हैं, ठीक है। मैंने फ्लावर्स कर लिए और लीव्स बना लिए हैं ग्रीन कलर के। बहुत आसान बनता है ये custard, इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं है, बस इसकी असेंबलिंग करनी है हमने। और custard तो हर एक को बनाना आता है, बहुत ईजी बनता है। अच्छा, जो हमने फ्लावर्स निकाल लिए ना इसमें से, जो jelly बच गई है ना, उसको मैंने और कट कर ली है चम्मच से ही, और ये इसकी साइड्स पे डालेंगे ताकि जहाँ आप इसको डिश को रखते हैं, मेहमान वगैरह आते हैं, सर्व करते हो, तो वहाँ पे ये साइड से बहुत अच्छी लुक देता है। साइड से jelly की एक लेयर नज़र आती है ना हमें, तो इसलिए मैं इस पर ग्रीन भी डालूँगी और रेड भी jelly डालूँगी ताकि इसकी लुक बाहर से बहुत अच्छी नज़र आए, ठीक है। अब इस पर ग्रीन डाल रही हूँ, ग्रीन jelly. Jelly वगैरह जब आप custard में डालते हैं तो बच्चे बहुत शौक़ से खाते हैं, तो आप लोगों को अगर पसंद हो तो आप लोग ज़रूर डालें, ठीक है। मैंने इस पर डाल दी है। अब इस पर फिर से दोबारा से हम फ्रूट कॉकटेल डाल देंगे। इसको आप ठंडा करके खाएं, ये बहुत ज़्यादा मज़े का बनता है और मेरा तो बहुत ही फेवरेट है। इस पर हम फिर दोबारा से custard डालेंगे, इसको सही से कवर कर लेंगे।
custard देखिए मैंने बहुत ज़्यादा थिक नहीं किया, देखिए बिल्कुल लाइट लाइट सा है यहाँ पे। चलिए जिसको हमने कवर कर लिया अच्छे से। अब जो हमने फ्लावर्स निकाले थे वो इस पे डालते जाएंगे साथ साथ। इसके अंदर क्या <laughs> अच्छा, तो ये हमने डाल दिए इसमें, और साथ ही जो लीव्स मैंने बनाए थे ये भी डाल दूँगी। अच्छा, आपकी अपनी मर्ज़ी, आप कोई भी डिज़ाइन डाल दें या इसको क्यूब्स की शेप में कट कर लें, जैसे आपको ठीक लगे, ठीक है ना। तो मेरे पास ये कटर था तो मैंने कहा चलो इसको थोड़ा यूज़ कर लें। ये मैंने सारी jelly इस पे सेट करके रख दी है। अब क्रीम जो है तो क्रीम को मैंने हल्का सा कट लगा दिया पाइपिंग बैग को, और अब मैं इस पर क्रीम डाल दूँगी, ठीक है। ये देखिए क्रीम मैंने इस पर डाल दी है। ये देखिए अब मेरे पास चॉकलेट थी, इसको मैंने क्रश किया हुआ था चॉकलेट को। अच्छा, ये भी ऑप्शनल है, आप अगर डालना चाहें तो डाल लें, ना डालना चाहें तो ना डालें। तो ये हमारा custard जो है तो बिल्कुल रेडी हो गया है। कुछ चीज़ें बच गई थी तो मैंने एक ग्लास में लगा ली, तो ये बिल्कुल रेडी है। और अब मैं आपको इस कप से ही टेस्ट करके बताऊंगी कि कैसा बना है ये। हम्म, बहुत टेस्टी है, बहुत मज़े का है और मेरा तो बहुत ही फेवरेट है ये। और ठंडा ठंडा बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको पसंद आएगा। और आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, sam'sfooddiary मेरा इंस्टाग्राम है। और अगर आपकी कोई रेसिपी हो और आप चाहें कि मैं बनाऊं तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं वो भी ज़रूर बनाऊंगी। तो वीडियो देखने का शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।